हेलो स्टूडेंट्स तो अगला जो फाइलम अपने को पढ़ना है वो है टीनोफोरा, ठीक है। तो लास्ट फाइलम पढ़ा था सिलेंट्रेटा या निडेरिया जिसका नाम था वो वाला। उसके बाद जो एक अगला जो एनसीईआरटी में दे रखा है, छोटा टॉपिक है ये फाइलम टीनोफोरा, ठीक है। तो वो कह रहा है फाइलम जो टीनोफोरा है, इसको, इसमें जो मेंबर्स है टीनोफोरा में, उनमें उनको क्या भी बोलते हैं, सी वोलनेट बोलते हैं, ठीक है, क्योंकि उसका शेप ऐसा है वोलनेट के जैसा, तो उनको सी वोलनेट भी बोलते हैं या फिर इनको कोम जेली बोलते हैं, क्योंकि इस पर स्ट्रिप्स ही प्रेजेंट होती हैं, स्ट्रिप्स हैं ये वाली कोम लाइक स्ट्रक्चर होते हैं इन पे, ठीक है। ये प्लेट्स होती हैं, कोम प्लेट होती हैं, सीलिएटेड कोम प्लेट, ये प्रेजेंट होती हैं, एट नंबर में रहती हैं। इस डायग्राम में एट नहीं है बट ये ओवरऑल एट होती है नंबर में, ठीक है, इसमें सेवन ही लिख रखी है। तो सी वोलनेट या इनको कोम जेलीज बोलते हैं या सी गूज बेरीज भी बोलते हैं इनको, ठीक है, ये है। अब इसको आपको उसके साथ कंपेयर करके पढ़ना है, पिछला वाला जो ग्रुप पढ़ा था सीलेंट्रेट्स उनके साथ। तो सीलेंट्रेट्स में हम बोल रहे थे उनमें किसकी प्रेजेंस थी, निमेटोब्लास्ट, जो निमेटोसिस्ट सेल थी, जो स्टिंगिंग सेल थी, वो प्रेजेंट थी उनके अंदर। लेकिन इनके अंदर वो निमेटोब्लास्ट निमेटोसिस्ट सेल क्या रहती हैं, अब्सेंट रहती हैं, वो नहीं है। So they are also called a cnidarians, तो इसलिए इनको क्या भी बोल देते हैं, ए निडेरियंस। ए मतलब कि उनमें वो निडेरिया वाले करेक्टर उनके अंदर नहीं है, अब अलग है, अब्सेंट है, तो ए निडेरियंस भी बोलते हैं इनको, ठीक है। वैसे उनसे रिलेटेड हैं कि मैराइन वाटर में मिलते हैं ये भी, काफ़ी करेक्टर भी उनके जैसे हैं, जैसे सिमेट्री वगैरह या डिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनाइजेशन वगैरह, वो उनके जैसा ही है, लेकिन इनमें निमेटोब्लास्ट अब्सेंट रहती है, तो इनको ए निडेरियंस भी बोलते हैं उस वजह से। फिर है कि इनका हैबिटेट क्या मिलेगा, तो हैबिटेट देखें तो वो कैसे होते हैं, एक्सक्लूसिवली मैराइन। ये एक इम्पोर्टेंट है कि वो तो फ्रेश वाटर भी थे, जैसे हाइड्रा था वो फ्रेश वाटर ऑर्गेनिज्म था सीलेंट्रेट्स में, लेकिन ये वाले इसके मेंबर सारे के सारे कहाँ मिलेंगे, एक्सक्लूसिवली कहाँ मिलेंगे, सिर्फ मैरीन वाटर के अंदर मिलेंगे। तो ये एक उनका करेक्टर है जो उनसे डिफर आ रहा है दूसरा, कि वो एक्सक्लूसिवली मैराइन है, सारे के सारे मेंबर इसके कहाँ मिलेंगे, मैरीन वाटर कंडीशन के अंदर मिलेंगे, ठीक है। और सिमेट्री कैसी मिलेगी बॉडी के अंदर, ये करेक्टर इनके उनके जैसे ही हैं, सिलेंट्रेट के जैसे ही। रेडियल सिमेट्री मिलेगी कि अगर सेंटर से इसको अगर आप कट करोगे तो जितने भी हाफ में कट करोगे सारे कैसे पार्ट बनेंगे, इक्वल पार्ट्स में क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। तो अगर सारा इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो गया, यानी कि कौन सी सिमेट्री इनके अंदर प्रेजेंट है, रेडियल सिमेट्री प्रेजेंट है, ठीक है। अगर सिर्फ एक ही प्लेन में कट हो पाता, सिर्फ सेंटर से पास होता, तो कौन सी हो जाती, बाईलेटरल सिमेट्री। लेकिन इसको राउंड स्ट्रक्चर है तो जितने भी सेंटर से पास होना चाहिए, कितने भी इसके पार्ट्स करेंगे हम तो किस में डिवाइड होगा, जितने भी कट होंगे इक्वल पार्ट्स बनेंगे वो सारे के सारे कट होने के बाद। तो कैसी सिमेट्री बोलेंगे इनके अंदर, रेडियल सिमेट्री। सिलेंट्रेट्स में भी कैसी थी, रेडियल सिमेट्री, ठीक है। अगला एक ऐसे होंगे डिप्लोब्लास्टिक। तो हमने सबसे पहले डिप्लोब्लास्टिक पढ़ा था, ये सीलन सीलेंट्रेट्स, वो भी डिप्लोब्लास्टिक थे, दो ही जर्म लेयर थी उनके अंदर, बाहर वाली साइड एक्टोडम, अंदर की तरफ एंडोडम, वही इनके अंदर है कि ये भी कैसे हैं, डिप्लोब्लास्टिक, कि दो ही जर्म लेयर मिलेंगी, बाहर एक्टोडम अंदर एंडोडम, उसी एक्टोडम एंडोडम से इनका पूरी बॉडी का फॉर्मेशन हुआ है, स्ट्रक्चर बने, अलग अलग स्ट्रक्चर बॉडी में ओरिजिनेट हुए हैं, दो ही लेयर से, एम्ब्रियोनिक दो लेयर है, जर्मिनल लेयर, उनसे ही बने, डिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनिज्म है। और लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन कैसा है, with tissue level of organisation है। तो सीलेंट्रेट में भी यही करेक्टर था कि उनमें भी ग्रुप ऑफ सेल ऑर्गेनाइज होके क्या बना रहा था, टिश्यू बनाने लग रहा था। तो इनके अंदर भी टिश्यू बन गया और उसी लेवल का ऑर्गेनाइजेशन है कि बॉडी में फंक्शनिंग टिश्यू के लेवल की है, ऑर्गन नहीं बन रहे बॉडी के अंदर, टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है। तो ये तीनों करेक्टर तो बिल्कुल कैसे हैं इसके, सीलेंट्रेट्स के जैसे हैं कि रेडियल सिमेट्री वहाँ भी थी, डिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनिज्म थे वो भी, और टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन था। बस एक हैबिटेट में क्या चेंज आया है कि सीलेंट्रेट्स में ज़्यादातर मैराइन फॉर्म्स थी, लेकिन कुछ फ्रेश वाटर फॉर्म भी थी। जबकि यहाँ पे क्या बोल रहा है कि टीनोफोरा के मेंबर सारे के सारे कैसे हैं, एक्सक्लूसिवली मैरीन फॉर्म, सारे के सारे मैरीन हैं। और एक डिफरेंस क्या आता है कि इन, उनके अंदर निमेटोब्लास्ट प्रेजेंट थी, टीनोफोरा में निमेटोब्लास्ट अब्सेंट होती है, इसलिए इनको एनिडेरियंस भी बोल देते हैं। ठीक है, ऐसी उनकी बॉडी रहती है, राउंड बॉडी रहती है, जिसमें उनके ये कोम प्लेट्स होती हैं, कोम लाइक प्लेट्स होती हैं, और ये सीलिएटेड होती हैं। तो अगर इन पे सीलिया है तो इस सीलिएट, सीलिया की हेल्प से क्या कर पाते हैं, मूवमेंट कर पाते हैं, क्या जनरेट कर पाएँगे, लोकोमोट कर पाएँगे। वाटर कंडीशन में इनकी हेल्प से वो क्या कर पाते हैं, लोकोमोशन कर पाते हैं। इसके अलावा उनके क्या भी प्रेजेंट होते हैं, टेंटिकल्स प्रेजेंट होते हैं। तो टेंटिकल्स किस में हेल्प करेंगे, कैप्चर करने को, प्रे को कैप्चर करने को, जो उनका फूड है प्रे, उसको कैप्चर करने में यूज करेंगे वो। तो ये करेक्टर समझ आ गया कि एक्सक्लूसिवली मैरीन फॉर्म है, रेडियल सिमेट्री है, डिप्लोब्लास्टिक है और टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है। अब कह रहा है बॉडी कैसी मिलेगी, body is soft transparent jelly like body है, बिल्कुल सॉफ्ट ट्रांसपेरेंट बॉडी है उनकी, जेली लाइक। ठीक है, ये करेक्टर है। उसके बाद कह रहा है उसकी बॉडी पे अब एक करेक्टरिस्टिक फीचर है क्या कि the body bear eight external row of ciliated comb plates. ऐसी प्लेट्स हैं जो कोम लाइक दिखती हैं, कोम के जैसी, और वो कैसी हैं, सीलिएटेड, सीलिया राइज है उन सारों के ऊपर। और कितनी रो हैं ऐसी, एट है। और कहाँ निकली हुई हैं, एक्सटर्नल। एक्सटर्नल मतलब ये कहाँ प्रेजेंट होंगी, बॉडी सरफेस के ऊपर, बाहर वाली साइड बॉडी सरफेस पे ऐसे ये एट रोज प्रेजेंट होंगी कोम लाइक अरेंजमेंट के अंदर, कोम लाइक प्लेट्स हैं जो सीलिएटेड हैं और एक्सटर्नल बॉडी सरफेस के ऊपर है। तो body bear eight external row of ciliated comb plates, ciliated comb plates. तो सीलिया है तो क्या हेल्प करेंगी, क्या काम करेंगी, विच हेल्प इन लोकोमोशन, वो ओवरऑल स्टीनोफोरा के लोकोमोशन में रोल प्ले करेंगी। तो ये भी इंपॉर्टेंट करेक्टर आ जाता है जो आप डायग्राम से बता सकते हो कि भाई इनमें किसकी प्रेजेंस है, सीलिएटेड कॉम प्लेट्स की प्रेजेंस है जो इसके किसमें हेल्प करेंगी, लोकोमोशन में हेल्प करेंगी। और ये कॉम्ब लाइक प्लेट प्रेजेंट कहाँ पे है, इनका ये फॉर्मेशन है कहाँ पे, बॉडी सरफेस के ऊपर, आउटर साइड में, एक्सटर्नल साइड में, ठीक है, वो है। फिर एक और करेक्टर आता है डाइजेशन। तो इसमें कह रहा है digestion is both extra cellular and intracellular, दोनों तरह का है। तो यही बात किसमें पड़ी थी, पीछे सिलेंट्रेट्स में पड़ी थी कि उनकी जो गैस्ट्रो वेस्कुलर केविटी थी उसमें भी डाइजेशन हो सकता था, वो तो एक्स्ट्रा सेलुलर था। और जब उनकी सेल के अंदर, सेल के अंदर फूड, फूड वैक्यूल बने, उसके अंदर जब डाइजेशन हो रहा था तो वो क्या बोल रहे थे, इंट्रासेलुलर। ऐसे ही इनके अंदर भी डाइजेशन होता है, एक्स्ट्रा सेलुलर उनकी केविटी में भी होता है और सेल के अंदर फूड वैक्यूल में इंट्रासेलुलर, दोनों होते हैं। तो ये करेक्टर भी उनका बिल्कुल सिमिलर है सिलेंट्रेट से, ठीक है। तो ये भी आपको याद करना है कि डाइजेशन कैसा है, एक्स्ट्रा सेलुलर भी है और इंट्रासेलुलर भी है। एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन का क्या मतलब है, आउटसाइड द सेल. तो आउटसाइड द सेल होएगा digestion, break down of food, कहाँ होएगा फिर वो केविटी के अंदर टेक प्लेस करेगा। और intracellular within the cell take place कर रहा है तो कहाँ होएगा, सेल में क्या बन जाएगा, फूड वैक्यूल, वहाँ पे डाइजेशन टेक प्लेस करेगा, break down of food take place करेगा, ठीक है, ये है। उसके बाद एक पॉइंट और आता है कि इनके अंदर कोई भी स्केलेटन सिस्टम नहीं मिलता। स्केलेटन हार्ड स्ट्रक्चर जो है, एंडोस्केलेटन एक्सोस्केलेटन, वो नहीं होता। स्केलेटन सिस्टम, एक्सक्रीटरी सिस्टम और रेस्पिरेटरी सिस्टम्स आर अब्सेंट, ये बिल्कुल अब्सेंट है। स्केलेटन सिस्टम तो है ही नहीं, कोई कोरल रीफ जैसा उनमें कैल्शियम कार्बोनेट की डिपोजिशन थी, ऐसा कुछ है नहीं, स्केलेटन है ही नहीं। ऊपर ही आ रही थी लाइन की बॉडी कैसी है, soft transparent jelly like body है, तो स्केलेटन सिस्टम नहीं होता। दूसरा, इनमें अपना कोई एक्सक्रीटरी सिस्टम भी नहीं बनता कि इनकी बॉडी में जो वाटर एंटर कर रहा है, जब वो वाटर एग्जिट करेगा बॉडी से तो उसी में ये अपना एक्सक्रीटरी वेस्ट डाल देते हैं, जो वाटर इनकी बॉडी से आउटसाइड जा रहा है, बाहर मूव कर रहा है, तो खुद का कोई एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर फॉर्मेशन नहीं करते। साथ में रेस्पिरेटरी सिस्टम भी इनके अंदर क्या रहता है, अब्सेंट रहता है, कोई रेस्पिरेटरी सिस्टम नहीं बनाया। पानी जब आ रहा होगा इनकी बॉडी में तो उसमें क्या होगी, डिजोल्ड ऑक्सीजन। तो वाटर जब इनकी बॉडी में एंटर कर रहा है तो वो क्या भी लेके आ रहा है, डिजोल्ड ऑक्सीजन। तो वो रेस्पिरेशन से उस ओ टू को ले लेंगे और इन्होंने खुद क्या बनाई होगी, सी ओ टू, वो उस पानी में डाल देंगे। जब पानी एग्जिट करेगा तो वो सी ओ टू उनकी बॉडी से बाहर निकल जाएगी, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है कि स्केलेटन सिस्टम भी नहीं बनाते, एक्सक्रीटरी सिस्टम भी नहीं बनाते और रेस्पिरेटरी सिस्टम भी उनके अंदर क्या रहता है, अब्सेंट रहता है, प्रेजेंट नहीं होते सारे के सारे, ठीक है। उसके बाद एक और इनका जो मेन करेक्टरिस्टिक फीचर है जो कई बार क्वेश्चन आता है, वो इनकी एक प्रॉपर्टी है क्या, बायोल्यूमिसेंस। कि इनके पास बायोल्यूमिसेंस क्या होती है, बायो मतलब लिविंग, और ल्यूमिसेंस का क्या मतलब होता है कि लिविंग कोई सेल है, कोई ऑर्गेनिज्म है, उसके पास ये एबिलिटी होना कि वो क्या एमिट करता हो, लाइट एमिट करता हो, उसको बोलते हैं बायोल्यूमिसेंस। तो ये प्रॉपर्टी होती है of a living organism to emit light, कि वो क्या प्रोड्यूस करता हो, लाइट प्रोड्यूस करता हो, ठीक है।
Is well marked in ctenophorans. तो ये टीनोफोरन्स के अंदर ये प्रॉपर्टी प्रेजेंट होती है बायोल्यूमिसेंस वाली, कि वो क्या करते हैं, लाइट एमिट करते हैं। तो समुंदर के अंदर, सी कंडीशन के अंदर बायोल्यूमिसेंस की प्रॉपर्टी टीनोफोरन्स शो करेंगे, ठीक है। एक ये भी इनका इंपॉर्टेंट करेक्टर है, टू एमिट लाइट। उसके बाद कह रहा है कि ओवरऑल जब इनका फूड हैबिट, हैबिट देखें कि कैसे हैं, तो वो कैसे हैं, दे आर कार्निवोरस, कार्निवोरस हैं और प्रे खाएँगे, प्रे को कैप्चर करके ये खुद प्रीडेटर की तरह काम करेंगे और अपने प्रे को कैप्चर करेंगे। तो कैसे काम कर रहे हैं, कैसे बिहेव कर रहे हैं, हेटेरोट्रोप में कार्निवोरस। इन पे क्या होता है, इसमें हेल्प कौन करेगा इनकी, a pair of long solid tentacles, pair, ये पेयर ऑफ अराइज हो रहा है, एक, एक ये, एक ये, तो पेयर ऑफ टेंटिकल्स इनके बॉडी पे प्रेजेंट है। A pair of long solid tentacles are present, इनके पास ये प्रेजेंट है। और इन प्लेस ऑफ निमेटोब्लास्ट, इनमें कोई निमेटोब्लास्ट निमेटोसिस्ट तो है नहीं, उनकी जगह पे special types of cells are present on tentacles. इनके जो लॉन्ग टेंटिकल्स निकल रहे हैं इनके ऊपर स्पेशल टाइप्स की सेल्स होती हैं, निमेटोब्लास्ट नहीं होती वो, उनको क्या बोलते हैं, कॉल्ड लेसो सेल्स। ये इंपॉर्टेंट है, लेसो सेल्स किन में मिलती हैं, called lasso cells which help in catching the prey. तो प्रे को कैप्चर करने में इनकी कौन सी सेल हेल्प करती हैं, लेसो सेल्स। आ जाए लेसो सेल्स इनकी कहाँ प्रेजेंट है, ऑन द टेंटिकल्स। टेंटिकल्स, अ, किस पे प्रेजेंट, कितने मिलेंगे, पेयर मिलेगा, दो मिलेंगे, पेयर में मिलेंगे, बॉडी सरफेस से अराइज हो रहे होंगे। कैसे स्ट्रक्चर हैं टेंटिकल्स, लॉन्ग सॉलिड स्ट्रक्चर हैं जो अराइज हो रहे हैं, और उन पे सेल कौन सी है, लेसो सेल, जो हेल्प करेंगी कैचिंग द प्रे। तो यही प्रे को कर, कैप्चर करने में ऑफेंस में, अ, कौन काम कर रहा था सीलेंट्रेट्स के अंदर, निमेटोसाइट, निमेटोसिस्ट सेल जो थी, निमेटोब्लास्ट, नीडोब्लास्ट, वो हेल्प कर रही थी उनके अंदर। लेकिन की, लेकिन इनके अंदर कौन हेल्प करेगी, लेसो सेल। इनके अंदर लेसो सेल प्रेजेंट कहाँ है, टेंटिकल्स पे। उनकी में वो निमेटोसाइट, निमेटोसिस्ट या निमेटोब्लास्ट सेल कहाँ प्रेजेंट थी, टेंटिकल पे भी थी और बॉडी सरफेस के ऊपर भी थी, ठीक है। ये डिफरेंस है उनसे। और एक ये बायोल्यूमिसेंस प्रॉपर्टी भी उनसे डिफरेंस है कि ये बायोल्यूमिसेंस की, ये तो कई बार रिपीट आता है, बायोल्यूमिसेंस की प्रॉपर्टी कौन से फाइलम में होती है, टीनोफोरा में, ठीक है, उनके अंदर होती है। और ये एक टीनोफोरा ग्रुप का मेंबर दिखा रखा है, कौन सा, प्लूरोब्रैकिया। तो ये आपको याद करना, प्लूरोब्रैकिया एक मेंबर है इनका। फिर ठीक है, बायोल्यूमिसेंस हो गया, फूड कार्निवोरस नेचर है। उसके बाद क्या आता है, रिप्रोडक्शन का जो तरीका है। तो इसमें लिख रखा है sexes are not separate, separate नहीं होते, यानी कि एक ही बॉडी में एक ही इंडिविजुअल के अंदर मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट प्रेजेंट है और उसी बॉडी में फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट प्रेजेंट है। तो यानी कि सेक्सेस सेपरेट नहीं होते, एक ही इंडिविजुअल में दोनों मिलते हैं, मेल मेल गैमेट भी उसी में बनेगा, फीमेल गैमेट भी उसी में मिलेगा। तो ऐसे ऑर्गेनिजम्स को हम क्या बोल देते हैं, हर्मेफेरोडाइट्स। इनको क्या बोलते हैं, हर्मेफेरोडाइट्स।
और एक ही बॉडी में दोनों male and female gamete present, वो गोनेड्स मिलेंगे। तो reproduction take place only by sexual mean, ये वर्ड इंपॉर्टेंट है, only, only by sexual means. तो भाई एक ही बॉडी में दोनों हैं तो वो male gonads, female reproductive system, male reproductive system एक ही बॉडी में है, तो वो दोनों क्या बनाएँगे, मेल एंड फीमेल गैमेट्स बनाएँगे, और उन गैमेट्स के फ्यूजन से जाइगोट बनेगा, जाइगोट से फिर नया इंडिविजुअल बनेगा। तो अगर fusion of gamete take place कर रहा है, यानी कि कौन सा रिप्रोडक्शन है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, और इनमें ओनली ही क्या होगा है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। जो कि पिछले वाला सीलेंट्रेट पड़ा था उसमें तो, अ, बडिंग भी हो रही थी यीस्ट के अंदर, उनके अंदर हाइड्रा के अंदर बडिंग देखने को मिल रही थी। तो ये एक इंपॉर्टेंट करेक्टर है इनका जो पिछले वालों से डिफर है कि रिप्रोडक्शन इनमें कैसे टेक प्लेस करता है, only by sexual mean. Sexual reproduction होता है by the fusions of gamete. अब वो फ्यूजन ऑफ गैमेट कहाँ होगा वो इंपॉर्टेंट है कि भाई बॉडी के अंदर ही फ्यूजन्स का गैमेट, गैमेट्स का फ्यूजन हो जाएगा कि स्पर्म मीट कर जाएगा एग से, या एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में होगा, वाटर कंडीशन में होगा कि भाई फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है वो अपना फीमेल गैमेट रिलीज कर दे पानी में, और मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम अपना मेल गैमेट रिलीज कर दे पानी में, और उनका बाहर फर्टिलाइजेशन हो, फ्यूजन हो गैमेट्स का। फर्टिलाइजेशन मतलब फ्यूजन ऑफ गैमेट। तो अगर इनमें फर्टिलाइजेशन कैसा रहता है, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन प्रेजेंट होता है। एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन मतलब कि बना दिए दोनों मेल एंड फीमेल गैमेट, उन दोनों स्ट्रक्चर्स ने, मेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर ने, फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर ने, लेकिन अब वो फ्यूजन्स उनका कहाँ टेक प्लेस करेगा, आउटर एनवायरनमेंट में। और ये मैरीन कंडीशन में रहते हैं तो आउटर एनवायरनमेंट क्या हो गया इनके लिए, वाटर कंडीशन। तो वाटर में अपना मेल गैमेट भी रिलीज कर देंगे और फीमेल गैमेट भी रिलीज कर देंगे, वहाँ दोनों क्या हो जाएँगे, फ्यूज हो जाएँगे। उनके फ्यूजन का प्रोसेस ही हम क्या बोलते हैं, फर्टिलाइजेशन। तो इनके फर्टिलाइजेशन कहाँ हो रहा है, एक्सटर्नल मीडियम में, इनसाइड द बॉडी नहीं हो रहा है, कहाँ हो रहा है, एक्सटर्नल मीडियम में। तो क्या बोला, फर्टिलाइजेशन इज एक्सटर्नल। ठीक है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि मेल फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर एक ही बॉडी में होते हैं, अलग-अलग इंडिविजुअल में नहीं होते, तो क्या बोलेंगे, हर्मेफ्रोडाइट। फिर रिप्रोडक्शन की बात आती है तो ओनली कौन सा मोड ऑफ रिप्रोडक्शन फॉलो करते हैं, sexual mode of reproduction follow करेंगे। फिर है उसमें किसकी फॉर्मेशन करेंगे, मेल एंड फीमेल गैमेट की फॉर्मेशन करेगी। और वो मेल एंड फीमेल गैमेट कहाँ रिलीज होंगे, वाटर कंडीशन के अंदर रिलीज हो जाएँगे। वहाँ वो क्या टेक प्लेस करेगा, उनका फ्यूजन टेक प्लेस करेगा, फर्टिलाइजेशन टेक प्लेस करेगा। कौन से एनवायरनमेंट में, एक्सटर्नल मीडियम के अंदर। और एक्सटर्नल मीडियम में कौन सी कंडीशन है, वाटर कंडीशन, वहाँ उनका फ्यूजन ऑफ गैमेट होगा। अब है फ्यूजन ऑफ गैमेट हो गया, फ्यूजन ऑफ गैमेट से क्या बन जाएँगे, लार्वल डेवलपमेंट चालू हो जाएगी फिर उसके बाद। ठीक है, इनके अंदर लार्वा प्रेजेंट होता है। तो कह रहा है डेवलपमेंट इनकी कैसी होती है, इनडायरेक्ट, कि बीच में क्या आएगी, लार्वल स्टेज आएगी, सीधा अडल्ट नहीं बनेगा एम्ब्रियो से, एम्ब्रियो से वो लार्वल स्टेज बनेंगी पहले। तो लार्वल स्टेज आना यानी कि कैसे डेवलपमेंट है, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट। तो कह रहा है development is of indirect type having larval stage, बीच में क्या आएगी, लार्वल स्टेज। तो ये करेक्ट तो सीलेंट्रेट्स जैसा ही उनमें भी लार्वल स्टेज आ रही थी, प्लेनुला लार्वा बन रहा था, इफायरा लार्वा बन रहा था, ऐसे इनके अंदर भी क्या है, लार्वल फॉर्मेशन है।
और life cycle involve a free living larva होता है इनका, जो फ्री लिविंग होता है, कौन सा? साइड डिप्ड लार्वा, ये इंपॉर्टेंट है। कौन सा लार्वा होता है इनके अंदर? साइड डिप्ड लार्वा। तो free living side dipped larval stage इनके अंदर प्रेजेंट होगी, बाद में वो लार्वा अडल्ट ऑर्गेनिज्म में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके चार एग्जाम्पल जो आपको याद करने हैं, तो ये एनसीईआरटी में दे रखे हैं, प्लूरोब्रेकिया और टीनोप्लाना, उसके अलावा याद करना बिरोय और सिस्टम, ये इसके चार मेन और कंपोनेंट हैं, आपको एग्जाम्पल्स हैं जो याद करने हैं चारों के, ठीक है। तो ओवरऑल इसमें तीन चार करेक्टर इंपॉर्टेंट है। एक तो इनको क्या क्या बोलते हैं, sea walnut, comb jelly, sea gooseberries बोल देते हैं। और सिलेंट्रेट से क्या करेक्टर डिफर है कि इनके अंदर नी, नी, वो नीडोब्लास्ट अब्सेंट मिलेगी, वो नहीं मिलेगी। एक इंपॉर्टेंट करेक्टर क्या है कि सारे के सारे मेंबर कैसे हैं, एक्सक्लूसिवली मैराइन हैं, बाकी ये करेक्टर सेम सिलेंट्रेट्स के जैसे ही हैं। फिर बॉडी इनकी तो सॉफ्ट मिलेगी, कोई एक्सोस्केलेटन एंडोस्केलेटन नहीं मिलेगा, उनकी बॉडी में तो था सिलेंट्रेट्स की में, लेकिन इनमें अब्सेंट मिलेगा। फिर इनकी बॉडी पे एक्सटर्नल बॉडी सरफेस पे एट रोज मिलेंगी, कोम सीलिएटेड कोम प्लेट्स मिलेंगी, जो कि इसमें हेल्प करती है लोकोमोशन में उनकी हेल्प करके देती है। डाइजेशन की बात करें तो इनके अंदर एक्स्ट्रा सेलुलर भी होता है और इंट्रा सेलुलर डाइजेशन भी होगा, ठीक है। और एक्सक्रीटरी सिस्टम, रेस्पिरेटरी सिस्टम ये अब्सेंट मिलेगा, जो वाटर उनके अंदर आ रहा है फ्लो करके उसमें ही वो एक्सक्रीटरी वेस्ट डाल देंगे, वो बाहर चला जाएगा, और जो पानी आ रहा है वो ओ टू लेके आएगा, उससे ओ टू ले लेंगे और सी ओ टू से पानी में डाल देंगे, वो पानी बाहर निकल जाएगा। एक और इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी उनकी क्या आती है, bioluminescence, ability to emit light, light को एमिट कर सकते हैं वो, ठीक है। तो ये अच्छे से याद कर लेना, bioluminescence the property of a living organism, living organism की वो प्रॉपर्टी टू एमिट लाइट, तो ये प्रेजेंट मिलेगी, वेल मार्क होती है, अच्छे से दिखती है कि इनके अंदर टीनोफोरन्स के अंदर ये देखने को मिलती है। तो बायोल्यूमिसेंस भी याद करना है। Skeleton, excretory, respiratory system absent मिलेगा, ये याद करना है। डाइजेशन सीलेंट्रेट्स के जैसा ही होगा, इंट्रासेलुलर भी और एक्स्ट्रा सेलुलर भी दोनों मिलेंगे। और एक जो स्केलेटन एबसेंट है तो बॉडी कैसी हो जाएगी, सॉफ्ट बॉडी मिलेगी, ठीक है। फिर मोड ऑफ न्यूट्रिशन भी आते हैं तो वो कैसे हैं, हेट्रोट्रोप्स हैं, कार्निवोरस होते हैं, प्रे कैप्चर करेंगे। तो प्रे कैप्चर करने में उनके पास क्या होते हैं, टेंटिकल्स होते हैं, जो कितने होते हैं, पेयर टेंटिकल्स होते हैं। तो ये pair of long solid tentacles मिलेंगे, प्रेजेंट मिलेंगे, जो बॉडी सरफेस से अराइज हो रहे होंगे पेयर में। और इन टेंटिकल्स पे निमेटोब्लास्ट, निडोसाइट्स होंगे नहीं, निमेटोब्लास्ट क्या मिलेंगी, कुछ और स्पेशल स्पेशल टाइप्स की सेल्स मिलती हैं टेंटिकल्स के ऊपर ओनली, ठीक है। इनमें बॉडी पे नहीं, टेंटिकल्स पे हैं। उन सेल्स को क्या बोलेंगे, लेसो सेल्स। सिलेंट्रेट में तो टेंटिकल पे भी थी और बॉडी सरफेस पे भी थी, लेकिन इनके अंदर जो सेल होती हैं लेसो सेल्स, वो सिर्फ कहाँ राइज होती हैं, टेंटिकल्स पे राइज होती हैं, which help in catching the prey, जो कैप्चर करने में, प्रे को कैप्चर करने में रोल प्ले करती हैं, ठीक है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट करेक्टर है इनका, जो पिछले वालों से डिफर कर रहा है, प्रे को कैप्चर करने का तरीका।
फिर एक करेक्टर वो था कि sexes are not separate, separate नहीं है, यानी कि मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम और फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम दोनों क्या मिलेंगे, एक ही इंडिविजुअल में मिलेंगे। तो एक इंडिविजुअल में मिलेंगे तो उसको क्या बोल देंगे, हर्मेफेरोडाइट। जैसे ह्यूमंस में तो अलग अलग होते हैं, male reproductive system male body में मिलेगा, female reproductive system female body में मिलेगा, यानी कि हम कैसे ऑर्गेनिज्म है, डायोसियस, अलग अलग है। लेकिन ये कैसे हैं, हर्मेफेरोडाइट, एक के अंदर ही दोनों अराइज हो रहे हैं, ठीक है। तो फिर बात आती है रिप्रोडक्शन उनमें कैसे टेक प्लेस करेगा, ये इंपॉर्टेंट है, ओनली बाई सेक्सुअल मीन्स, कोई एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का तरीका इनमें नहीं मिलता। क्या प्रेजेंट मिलेगा, ओनली सेक्सुअल मीन्स, यानी कि fusion of gamete take place करेगी। और वो फ्यूजन ऑफ गैमेट इनमें कहाँ टेक प्लेस करेगी, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में, वाटर कंडीशन में टेक प्लेस करेगी। और उसके फ्यूजन के बाद लार्वल स्टेज आएगी, फ्री लिविंग लार्वल स्टेज। तो लार्वल स्टेज आ रही है तो कैसे डेवलपमेंट, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट। और लाइफ साइकिल में जो लार्वल स्टेज है वो कैसी है, फ्री लिविंग फॉर्म है। और क्या बोलते हैं उसको, कौन सा लार्वा, साइडिप लार्वा। और एनसीईआरटी में जो डायग्राम दिखा रखा है वो किसका दिखा रखा है, प्लूरोब्रैकिया का, ठीक है। इसके अलावा दूसरा आपको याद करना है टीनो, टीनोप्लाना, फिर बिरोय और सिस्टम, ये इसके मेंबर्स हैं जो आपको याद करने हैं।